नमस्कार दोस्तों आपका अमारे चैनल में स्वागत है क्यों जरूरी है घर में तुलसी का पौधा विज्ञानिक, धार्मिक और जोतिसी महत्व दोस्तों तुलसी का पौधा हिंदू धर्म में बहुत ही महत्वपुन माना जाता है ये पौधा अपने विज्ञानिक, धार्मिक और जोतिसी गुणों के कारण महत्वपुन है तुलसी के पौधे का महत्व पदम, पुराण, ब्रह्मा वेवर्थ, पुराण, इसकंद और भविस्य पुराण के साथ गरूर पुराण में भी बताया गया है इस पुराणी गरंतों के अलावा आईववेद और विज्ञान ने भी इस पौधे को पर्यावरन एवं स्वास्त के लिए महत्वपुन माना है वही अनेक ब्रत, धर्म और कथाओं में तुलसी जी का महत्व बताये गया है भरण विश्णो विश्नो स्रिक्रिक्ष्ण की कोई भी पूझा बिना तुलसी दल के पूरी नहीं मानी जाती इवेन अगर भगवान को प्रशाद भी लगाते हैं भोग भी लगाते तो उसमें भी बिना तुलसी पत्ते डाले वो प्रशाद भगवान स्विकार नहीं करते तो इसलिए ये पौदा घर में होना बहुत ही जरूरी है पदम पुराण के अनुसार जो दसन करने पर सारे पाप समधाय का नास कर देती है इस परस करने पर सरीर को पवित्र बनाती है परणाम करने पर रोगों का निवान करती है जल सीचने से अमराज को भी भै पहुँचाती है आरोपित करने पर भगवान स्री कृष्ण के समीप ल लिखा है कि तुलसी का पौधा लगाने उसे सीशने और ध्यान इस पर्ष और गुंगान करने से मनुस्य के पुर्व जनम के पाप नर्ष्ट हो जाते हैं ब्रह्म अविवर्थ पुरान के प्रकर्ति खंड में लिखा है कि मृत्यों के समय जो तुलसी पत्ते सही जल पीता है पर हर तरह के पापों से मुक्त हो जाता है इसकंद पुरान के अनुसार जिस घर में तुलसी का पौधा होता है हर दिन जो उसकी पूजा करते है ऐसे घर में यम्दूत प्रवेश नहीं करते हैं इसकंद पुरान के अनुसार ही बासी फूल और बासी जल पूजा के लिए व परजित नहीं है यानि कि ये दोनों चीज अपवित्र नहीं माने जाती ब्रह्मेवेर्ट पुराण के अनुसार स्रीकृष्ण जनमखंड में लिखा है कि घर में लगाई हुई तुलसी मनस्यों के लिए एक ल्यानकारी धन पुत्र परदान करने वाली पुन्यदाइनी और हर सुबर तुलसी जी का दर्सन करने से सवा मास यानि कि सवा ग्राम सुनी का दान का फल मिलता है क्या कहता है आविवेड और जोतिस के अनुसार जोतिस विज्ञान के अनुसार जिस घर में तुलसी का पौदा होता है वहाँ वास्तु दोस्त नहीं होता इस पौदे को घर के उत्तर पूरव कोने में यानि कि इसान कोन में लगाना चाहिए वहीं भवी से पुराण में भी लिखा है कि तुलसी का पौदा घर के दच्छनी भाग में नहीं लगाना चाहिए इससे दोस्त लगता है अरिवेद में कई उसदिया तुलसी के पत्तों से मिलाक बनाई जाती है अरिवेद के नुजाया तुलसी के पत्तों में पारा होता है इसलिए इसे दातों से नहीं चबाना चाहिए ऐसा करने से दात खराग हो सकते है तुलसी पर हुई वेग्यानिक रिपोर्ट और रिसर्च क्या कहती है इसको भी जान लेते हैं बनस्पति वेग्यानिक डाक्टर जी डी नाक करनी का कहना है कि तुलसी के नियमित सेवन से सरीर में उर्जा का प्रवाव निरंतिर्थ होता है और वेक्ति की उम्र बढ़ती है फ्रेंच डाक्टर विक्टर एसिन का कहना है कि तुलसी एक अद्बुत औसदी है Imperial Malarial Conference के अनुसार तुलसी Malaria की विस्वसनी और प्रमानिक दवा है Defense Research and Development Organization के वेग्यानी को द्वारा किये गए एक सोथ से पदा चलता है कि तुलसी में Antioxidant होता है जो कि सरीर की मिर्थ कोशिकाओं को ठीक करने में मददगार होता है तुलसी का प्रभाव सरीर में पहुशने वाले केमिकल या फिर अन्य नसीले पदार्तों से होने वाले नुकसान को कम करता है टीवी Malaria और अन्य संक्रामक रोगों में से निपटने के लिए तुलसी कारगर है तिरुपती के KBS विस्यविदाले के एक अध्यन के अनुसार तुलसी का पौदा उच्छवास में ओजोन वायू छोड़ता है आभा मंदल नापने के यंत्र युनिवर्सल स्केनर के माध्यम से तक्निकी विस्यशक यस्री के एमजेन द्वारा किये गए परिछन में पता चला है कि कोई व्यक्ति तुलसी के पौदे की नो परिक्रमा कर ले तो उसका अभा मंदल का प्रवाव छेतर तीन मिटर तक बढ़ सकता है तो दोस्तों तुलसी इतनी महत्ववण है हमारे जिवन के लिए तो अपने घर में तुलसी का पौदर जरूर यूश करें और उसकी पत्ते को अपने खाने में अपने दिनचरिया में बगवान को चढ़ाने में उसको हर जगा उसको यूश करें इसे प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद